जैन friend job search YouTube channel में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में आप बात करने वाले हैं southern command Pune group C की भर्ती, जिसमें ऑनलाइन आपका एप्लीकेशन पर अप्लाई किया गया था। इसके एडमिट कार्ड के बारे में बहुत सारे यूट्यूब पे आपने वीडियो देख लिए होंगे। अभी काफ़ी कैंडिडेट तो ऐसे भी होंगे, सॉरी यूट्यूबर्स ऐसे भी होंगे जो कि रोज़ाना इस पर वीडियो बनाते हैं। साउथर्न कमांड पुणे की ऑनलाइन ये वैकेंसीज चौबीस पदों पर ये वैकेंसीज आउट की गई थी, जिसमें कुक, मजदूर, एमटीएस, मैसेंजर के, के पदों पर आपकी काफ़ी वैकेंसीज रहने वाली थी, जो कि बहुत ज़्यादा बड़ी संख्या में कैंडिडेट ने एप्लीकेशन फॉर्म इसमें फिलअप किए हैं। इसमें करीबन एक लाख से ऊपर ज़्यादा एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप होने की वजह से इनका जो भी जो भी दिया गया था डेट्स, वो आपने देखा होगा उसकी Official website पर कि जो कि डेट इसमें लिखा गया था कि 10 तारीख से आगे कभी भी एडमिट कार्ड आ सकते हैं। तो 10 तारीख कंप्लीट हो चुकी थी। उसके बाद में अभी आपकी 15 तारीख भी कंप्लीट हो गई है, क्योंकि 10 तारीख के बाद में कभी भी आ सकते हैं ऐसा लिखा हुआ है कि ये नहीं लिखा हुआ है कि 10 तारीख को ही एडमिट कार्ड आपके जारी होंगे, लेकिन कुछ वजह से मतलब बहुत बड़ी संख्या में एप्लीकेशन फिलअप होने की वजह से शॉर्ट लिस्टेड में होना मतलब संभव नहीं हो पाया है। और अभी वेबसाइट पर कुछ नई अपडेट की गई है, वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि ये टोटल चौबीस पदों के लिए वैकेंसीज की एग्ज़ाम डेट हटा ली गई है। अब आपकी एग्ज़ाम डेट कमिंग सून लिख दिया गया है, शॉर्टली आएगी। अभी डेट आपकी जो भी दी गई थी वो सभी हटा ली गई है। ये हम उसकी Official website पर पहुंच चुके हैं जिसमें आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप किया था। तो यहाँ से आप इम्पोर्टेंट डेट में जाके चेक कर पाएंगे कि यहाँ पे आपकी सभी डेट हटा ली गई है, यहाँ से रिमूव कर दी गई है। जो भी आपको डेट दे रखी थी 29 अक्टूबर की जो डेट आपकी दे रखी थी वो सभी आपकी रिमूव कर दी गई है, क्योंकि बहुत ही बड़ी संख्या में आपके एप्लीकेशन रिसीव्ड होने के कारण वो शॉर्ट लिस्टेड अभी तक नहीं कर पाए। और जो 10 तारीख के बाद में तक का जो आपका टाइमिंग दिया गया था आपके एडमिट कार्ड आने का, वो अभी उनका फेल होते लग रहा था कि उनतीस तारीख तक भी वो एग्ज़ाम नहीं करवा पाएंगे, एडमिट कार्ड नहीं भेज पाएंगे। तो अब आपको टाइम लग सकता है एक महीने का अंदर आपके एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे। अभी दस तक पंद्रह अक्टूबर आज हो चुकी है, इसके बाद में कभी भी आपकी डेट मिल सकती है, एक महीने के अंदर अंदर की डेट आपको मिलने वाली है। और आप तैयार रहिए, जो भी आपकी एग्ज़ाम की डेट आएगी या एडमिट कार्ड जो आपके आएंगे वो ज़्यादा टाइम नहीं मिलने वाला है। लास्ट आपको पाँच से छः दिन का टाइम आपको मिलेगा, जो भी आपकी भर्ती में पहुंचने के लिए बहुत कम होगा। तो जो भी कैंडिडेट हैं जिनके 90 परसेंट से ज़्यादा मार्क्स हैं वो अपना तैयारी कर सकते हैं आराम से, क्योंकि 90 परसेंट से ज़्यादा ही कट ऑफ इसमें देखने को मिलने वाली है।
हो सकता है कम भी आए, लेकिन जिस प्रकार से एनडीए में एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप हुए थे उसी प्रकार इसमें भी बहुत ही बड़ी संख्या में एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप हो चुके हैं। इसी वजह से इससे साइट पे इतना लोड हो गया और वो शॉर्ट लिस्टेड नहीं कर पाए जो भी अपनी करने वाले थे, कि जो भी अपनी एडमिट कार्ड सेंड करने वाले थे शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को, वो अभी तक नहीं हो पाए। इसी वजह से उन्होंने एग्ज़ाम जो रिमूव करने का डिसीजन ले चुके हैं। तो आप अपना 90% प्लस या 85 प्लस भी आप सोच सकते हैं। बाकी की लगता इस बार आपका 90 प्लस ही है, बाकी की 95 प्लस आप यदि हैं तो सोच सकते हैं कि हो सकता है आ जाए एडमिट कार्ड आपका। बाकी की जो लास्ट में आपका मानता हूं कि 90 परसेंट प्लस ही एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे। अभी तैयारी है तो वो किस प्रकार से करनी है वो पहले भी मैं वीडियो में बता चुका हूँ। आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ उपलब्ध है, पुराने पेपर भी उपलब्ध है हमारे आपके जो भी टेलीग्राम ग्रुप पर, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं। बार बार में मैसेज करने से कोई फ़ायदा नहीं है, आपको पीडीएफ खुद ढूंढनी होगी। फ्री में कुछ भी नहीं मिलता, फ्री में पाने के लिए कुछ थोड़ी मेहनत आपको करनी पड़ेगी। तो कैसे पीडीएफ देखनी है इतना मैं आपको बता सकता हूँ, वहाँ से आपको डाउनलोड करनी होंगी, देखनी होंगी और फिर आपको यहाँ से पढ़ाई कर सकते हैं स्टार्ट। बाकी की आपको सिलेबस पहले भी बता चुका हूँ। भर्ती के बारे में ये लास्ट वीडियो होगा अभी का, जिसके बाद में जब भी एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे उसके बाद में ही आपका कोई वीडियो बनाया जाएगा। बार बार मैं आप किसी कैंडिडेट को मैं परेशान नहीं करना चाहता, न ही मेरे पास इतना टाइम है कैंडिडेट के लिए कि आपको बार बार मैं परेशान करूं। तो जो भी कैंडिडेट है अपनी तैयारी स्टार्ट कर दें और जब भी एडमिट कार्ड आपके स्टार्ट हो जाएंगे तब आपका इसके वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी दे दी जाएगी। तो जो भी कैंडिडेट है अपनी वेबसाइट चेक करते रहें, अपडेट लेते रहें और साथ ही आप अपने ईमेल पर ही आपके एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे। सबसे पहले आपके ईमेल पर मैसेज आएंगे, तो ज़्यादा टाइम आपको नहीं दिया जाएगा, छः से सात दिन का लास्ट आपको टाइम दिया जाएगा। जो भी आपकी एग्ज़ाम डेट होगी उसके जो भी आपके पहले आपके छः से सात दिन पहले आपके ईमेल आईडी पर एडमिट कार्ड सेंड किए जाएंगे। तो उसी के अनुरूप आप तैयारी करते रहें। जो भी यानी आपको परसेंटेज बताएं उसके वाले जो 90 प्लस है वो तो 100% अपनी तैयारी कर सकते हैं। बाकी की इससे पचासी परसेंट तक कुछ कैंडिडेट का चांस बन सकता है कि कैंडिडेट का एडमिट कार्ड आ जाए। बाकी की मेरिट इस बार ज़्यादा हाई कट ऑफ आपकी रहने वाली है। तो जो भी कैंडिडेट है अभी मैं आपको किस प्रकार से जो भी सिलेबस है वो चेक करना है वो भी बता देता हूँ। ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, जो भी कैंडिडेट ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। इस टेलीग्राम ग्रुप की लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से जाके चेक कर सकते हैं। इसमें आपको कहां पे क्लिक करना है, एक पिन का मैसेज का चिन्ह दिखाई दे रहा है स्क्रीन पे, यहाँ पे मैं आपको क्लिक करते हुए दिखाई दूंगा। देखिए यहाँ पे आप क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऊपर ही ऊपर आप जाएंगे तो आपको बहुत सारी पीडीएफ मिल जाएंगी, जितनी पीडीएफ चाहिए उतनी मिल जाएंगी। और डेली का जिक्के डेली आपको अपलोड किया जाता है, इसमें आप देख सकते हैं। ये पीडीएफ देख लीजिए, आप खुद देख सकते हैं जितनी भी पीडीएफ है Job Search, ये देखिए आप important defence civilian question paper number two, previous question paper number, tradesman के लिए question paper, सारे इंपॉर्टेंट जैसे देख सकते हैं मॉडल पेपर, इसके बाद में डिफेंस के जितने भी पेपर है, ओरिजिनल पेपर, सभी के जो भी पेपर, स्टोर कीपर के लिए जो भी पेपर है, उसके बाद में आपके एमटीएस के लिए सिलेबस है, स्टो स्पीडी बुक है वो भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। सभी के लिए स्टोर सुप्रिटेंडेंट के लिए भी आपका पेपर है, उसमें जो भी आप देख सकते हैं बहुत सारे पेपर आपको मिल जाएंगे यहाँ पे और फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाले हैं, आराम से आप डाउनलोड कर सकते हैं।